हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। इस वीडियो में हैवी साइज की ब्लाउज की कटिंग कम कपड़े में किस तरह से करते हैं बताएंगे। तो इस ब्लाउज के नाप से हम इसकी कटिंग करेंगे। इससे पहले दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं या फिर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले। तो इस तरह से कपड़े को यहाँ पर डबल करके फोल्ड करके बिछाएंगे इस तरह से। तो यहाँ पर हम सबसे पहले कपड़े को नाप के दिखा देते हैं कितना है। तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर हम सत्तर पॉइंट का कपड़ा लिए हैं और ये अस्तर कपड़ा है दोस्तों, छोटा अस्तर कपड़ा है सत्तर पॉइंट का। तो इसी में हम कटिंग करके बताएंगे। तो यहाँ पर इस ब्लाउज के नाप से हम इसकी कटिंग करेंगे। तो सबसे पहले हम बैक पार्ट की कटिंग करते हैं। तो बैक पार्ट का नाप ले लेंगे। तो यहाँ पर ये देखिए दोस्तों, ये किनारे से हम इंची टेप को इस तरह से रखेंगे और यहाँ पर लंबाई का सबसे पहले नाप लेंगे। तो यहाँ पर आ रहा है साढ़े पंद्रह इंच हमारा लंबाई है। इसके बाद हम पीछे गला का नाप लेंगे। तो यहाँ पर ये देखिए दोस्तों, इस तरह से हम पीछे गला का नाप लेंगे। तो ये आ रहा है पौने पाँच इंच। इसके बाद हमें आवश्यकता होगी सीने की। तो सबसे पहले हम सीने का नाप लेंगे। तो यहाँ से देखिए यहाँ तक सीने का चौथा हिस्सा का नाप लेंगे। तो हमारा आ रहा है सीने का चौथा हिस्सा ग्यारह इंच। तो सबसे पहले हम बैक पार्ट की पहले कटिंग करेंगे। तो ब्लाउज की लंबाई है साढ़े पंद्रह इंच। यदि आप ज़्यादा दबाव देते हैं तो एक इंच लेंगे, लेकिन मैं यहाँ पर पौन इंच ही प्लस कर रहा हूँ दोनों तरफ दबाव देने के लिए। तो यहाँ पर देखिए हम सवा सोलह इंच पे निशान लगाएंगे। शोल्डर लेंगे सवा पाँच इंच। यदि आप ज़्यादा दबाव देंगे तो साढ़े पाँच इंच तक ले सकते हैं। आर्म होल लेंगे सवा पाँच इंच। इसके बाद सीना का निशान लगाएंगे। तो सीना का चौथा हिस्सा हुआ था ग्यारह इंच, तो उसमें डेढ़ इंच प्लस कर लेंगे और साढ़े बारह इंच पे निशान लगाएंगे। यहाँ पर भी सेम निशान रखेंगे साढ़े बारह। इसके बाद हम पीछे गला का निशान लगाएंगे। तो पीछे गला था पौने पाँच इंच, तो यहाँ पर हम हाफ इंच प्लस करके सवा पाँच इंच पे निशान रखेंगे। इसके बाद यहाँ पर हम सवा दो इंच रखेंगे। यहाँ पर भी गला लेंगे सवा दो इंच। यहाँ पर मैं गोल गला बनाऊंगा तो इस तरह से गोल कर लूँगा। यदि आप चौकोन गला बनाएंगे तो उसी हिसाब से करेंगे।
तो यहाँ पर हम फ्रंट पार्ट कटिंग करने के लिए पेपर का सहारा लेंगे। तो यहाँ पर हम सामने गला और कटोरी का नाप लेंगे पहले, उसके बाद कटिंग करेंगे। इस नाप से हम पेपर में कटिंग करेंगे, उसके बाद कपड़े पर रखकर कटिंग करेंगे। तो यहाँ पर हम सामने गला इस तरह से नाप लेंगे। तो ये आ रहा है पौने सात इंच, तो सामने गला रखेंगे पौने सात। इसके बाद कटोरी का नाप लेंगे तो कटोरी का नाप आ रहा है साढ़े सात। इसके बाद हमारा सीने का चौथा हिस्सा हुआ था ग्यारह इंच। तो यहाँ पर भी लंबाई को देख लेते हैं तो साढ़े पंद्रह। तो यहाँ पर इस नाप से हम पहले पेपर कटिंग करेंगे। यहाँ पर हम पेपर को सिंगल कर लेंगे इस तरह से, और जो हम बैक पार्ट कटिंग किए हैं उसको इस तरह से रखेंगे। लगभग हाफ इंच ऊपर की तरफ रखेंगे, नीचे हाफ इंच छोड़ते हुए रखेंगे। ये देखिए इस तरह से। यहाँ पर ये देखिए हमने हाफ इंच नीचे की तरफ छोड़ दिया है, क्योंकि फ्रंट पार्ट को हम हाफ इंच एक्स्ट्रा रखते हैं। उसके बाद इस तरह से हम जैसा है वैसा ही निशान बना लेंगे। यहाँ पर गला रखेंगे सवा दो इंच और सामने गला रखेंगे पौने सात इंच, क्योंकि हमने पौने सात इंच नाप लिया था। और यहाँ पर रखेंगे ढाई इंच। यहाँ पर ऊपर की तरफ लेंगे सवा इंच और यहाँ पर दो सूट डाउन कर लेंगे गला को। इसके बाद बेल्ट का निशान रखेंगे तो यहाँ पर हम साढ़े तेरह इंच पे निशान लगाएंगे। कटोरी का नाप था साढ़े सात इंच, तो यहाँ से हम साढ़े सात इंच पे निशान लगाएंगे। उसके बाद कटोरी को इस तरह से हम सेंटर करेंगे, यहाँ पर सेंटर का निशान रखेंगे, एक निशान और लगा लेंगे साढ़े सात इंच पे। इसके बाद यहाँ पर एक इंच का निशान लगाएंगे ऊपर की तरफ राउंड करने के लिए। इसके बाद कटोरी को इस तरह से राउंड करेंगे। तो यहाँ पर हमने पेपर में फ्रंट पार्ट की कटिंग कर ली है। ये देखिए फ्रंट पार्ट, बेल्ट, कटोरी। कटोरी को एक्स्ट्रा मार्जिन दे करके बढ़ाएंगे इसके बाद। तो यहाँ पर हम पेपर में ही इसको एक्स्ट्रा मार्जिन दे करके बढ़ाएंगे, तो इस तरह से रखेंगे।
नीचे की तरफ एक्स्ट्रा मार्जिन लेंगे डेढ़ इंच, साइड से सवा इंच लेंगे, यहाँ पर भी सवा इंच रखेंगे। इसके बाद गले की तरफ हाफ इंच रखेंगे, ऊपर की तरफ भी हाफ इंच एक्स्ट्रा मार्जिन देंगे। इसके बाद यहाँ पर कटोरी का हाफ प्लस उसमें मार्जिन देकर निशान लगाएंगे। तो यहाँ पर हम सवा चार इंच पे निशान रखेंगे, कटोरी का हाफ प्लस मार्जिन। इसके बाद इंची टेप को इस तरह से पकड़ेंगे और जहाँ पर निशान लगाए हैं वहाँ तक ये देखिए रखेंगे और निशान लगा लेंगे। इसके बाद जितना हम कटोरी का हाफ प्लस मार्जिन का निशान लगाए हैं इस तरफ भी लगाएंगे। तो जो हमने फ्रंट पार्ट की कटिंग की है पेपर में, उसको बाद में हम कपड़े पर रखकर कटिंग करेंगे। तो सबसे पहले बाजू की कटिंग करेंगे। तो यहाँ पर हम कपड़े पर पहले बाजू की कटिंग करेंगे। तो यहाँ पर नाप ले लेंगे बाजू की। तो सबसे पहले लंबाई का नाप लेंगे। तो लंबाई आ रहा है साढ़े चार इंच। इसके बाद ये देखिए मोरी का नाप लेंगे। तो मोरी आ रहा है साढ़े सात इंच। इसके बाद आर्म होल रखेंगे। तो यहाँ पर आर्म होल आ रहा है सवा आठ इंच। तो इस तरह से हम डबल फोल्ड कर लेंगे। जितना हमारा लंबाई है उसमें एक इंच प्लस करेंगे और उतना ही फोल्ड करेंगे। तो ये देखिए यहाँ पर हमने साढ़े पाँच इंच प्लस करके यहाँ पर फोल्ड किया है। उसके बाद एक बार और फोल्ड करेंगे इस तरह से। बाजू की लंबाई है साढ़े चार, तो उसमें एक इंच प्लस करेंगे और साढ़े पाँच इंच पे निशान लगाएंगे, क्योंकि ये हमारा अस्तर वाला ब्लाउज है तो एक इंच ही प्लस करेंगे, नीचे फोल्डिंग के लिए नहीं रखेंगे। इसके बाद आर्म होल का निशान रखेंगे सवा आठ इंच पे और यहाँ पर आर्म होल डाउन करेंगे ढाई इंच और डेढ़ इंच एक्स्ट्रा रखेंगे। इसके बाद एक साइड को डाउन करेंगे।
इसके बाद फ्रंट पार्ट को हम कपड़े पर रखकर कटिंग करेंगे, जो पेपर में कटिंग किए हैं। एक एक करके हम उसको कटिंग कर लेंगे। सबसे पहले हम फ्रंट पार्ट को रखकर इस तरह से कटिंग कर लेंगे। तो ये देखिए हम इस तरह से पहले इसको कट करके अलग कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए हमारा फ्रंट पार्ट का सिंगल साइड कटिंग हो गया। अब इसको रखकर हम दूसरे साइड की कटिंग करेंगे। तो इस तरह से हम दोनों साइड का कटिंग कर लिए हैं। देखिए फ्रंट पार्ट। इसके बाद हम कटोरी को रखकर कटिंग करेंगे, उसके बाद बेल्ट को। तो यहाँ पर देखिए हम कटोरी को इस तरह से रखेंगे, जहाँ पर सेट होगा वहीं पर रखेंगे इसको और कट करके अलग कर लेंगे। तो इस तरह से हमारा एक साइड का कटोरी कट हो गया। इसको रखकर हम दूसरे साइड का कटोरी कट करेंगे। तो यहाँ पर ये देखिए जो हमारा छोटा सा कपड़ा कम पड़ गया है, इसको हम बाद में ज्वाइन कर लेंगे। इसके बाद हम बेल्ट की कटिंग करेंगे इस तरह से। तो इस तरीके से कम कपड़े में भी हैवी साइज़ की ब्लाउज की कटिंग आसानी से कर सकते हैं।